हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Examzest में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC CGL का जो आपका एग्ज़ाम हुआ है उसकी आंसर की कब आएगी और इसके अंदर आपके जो सेफ अटैम्प्ट थे वो क्या रह, रह सकते हैं और इसकी जो expected cut off है आपकी कैटेगरी वाइज मैं वो भी इस वीडियो में बताने वाला हूं। और आपका टीयर फर्स्ट का जो रिज़ल्ट है 2022 का वो आपका कब तक आ जाएगा, तो इस वीडियो में हम सारी चीज़ों पर बात करने वाले हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैं एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर हूँ और इसके अंदर 29 अप्रैल का ही लास्ट नोटिस जो अपलोड किया गया है। 30 तारीख और 1 मई को कोई भी नोटिस नहीं आया है। 1 मई को कोई भी नोटिस इसलिए नहीं आया क्योंकि आज संडे था, कल 2 तारीख है, तो 2 तारीख को आपकी जो है SSC CGL की आंसर की जो है वो डेफिनेटली अपलोड कर दी जाएगी। शाम तक आपकी जो है आंसर की अपलोड कर दी जाएगी। और अगर मैं बात करता हूँ उसके सेफ सेफ अटैम्प्ट के बारे में, तो सभी शिफ्ट के जो एग्ज़ाम हैं वो लेवल सेम रहा है, मॉडरेट लेवल आप बोल सकते हैं, क्योंकि रीजनिंग और मैथ अगर आपके इजी थे किसी एग्ज़ाम में तो उसके अंदर जीके और आपका इंग्लिश थोड़ा सा मॉडरेट थे, यानी कि दो सब्जेक्ट जीके तो लगभग लगभग सभी में मॉडरेट से मॉडरेट टू हाई रही है, क्योंकि इन्होंने जो है जीके के अंदर 2019 का, 2020 का और 2021 का डाटा सब पूछा गया है, तो जीके को मॉडरेट माना जा माना जा रहा है इसके अंदर। और अगर मैं बात करता हूँ इसमें सेफ अटैम्प्ट के बारे में, तो सेफ अटैम्प्ट अगर आपके 75 प्लस सेफ अटैम्प्ट हैं तो आपको कोई भी डरने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इसके अंदर आपकी एक्यूरेसी बहुत मायने रखती है। अगर आपने 75 किए और आपके जो सही हैं वो सिर्फ 55 या 60 है तो उनसे आपको काम नहीं चलेगा। आपकी एक्यूरेसी 90 टू 95 परसेंट आपकी एक्यूरेसी रहनी चाहिए अगर आपको प्रीलिम्स को अच्छे नंबरों से क्वालिफाई करना है, क्योंकि प्रीलिम्स को अच्छे नंबर से क्वालिफाई करने के दो फ़ायदे हैं। अगर प्रीलिम्स में आपके 160 प्लस नंबर आते हैं तो मेंस के लिए अगर आपका कोई एग्ज़ाम थोड़ा बहुत कम भी हो जाता है तो आपका मैनेज हो जाता है। अगर आप प्रीलिम्स में ही लाइन पर कट ऑफ क्लियर करते हैं तो मेंस में बहुत कम चांस हो जाते हैं कि आपके सिलेक्शन होंगे मेंस के बाद।
और अगर मैं कट ऑफ की बात करता हूँ तो यू आर और ओ बी सी और एस सी और एस टी के लिए आपकी कट ऑफ अगर मैं बात करता हूँ तो ये एक expected cut off है प्रीवियस ईयर के आधार पर, तो 130 प्लस पे आप सेफ रहेंगे इसके अंदर। इसमें आप 120 और इसके अंदर आप अगर 100 के नज़दीक हैं, यानी कि 50 सवाल 55 सवाल आपके ठीक हैं तो आप सेफ रहेंगे और इसके अंदर आप 90 प्लस नंबरों पर सेफ रहेंगे। ये मार्क्स हैं, सवाल आप कैलकुलेट कर सकते हैं। दो नंबर का एक सवाल रहता है तो आप उस इसको डिवाइड कर लीजिए तो आपके जो नंबर हैं वो आ जाएंगे। अगर मैं बात करता हूँ टीयर फर्स्ट का आपका रिज़ल्ट कब तक आ सकता है, तो जैसा कि एसएससी दो से तीन मंथ का समय लेती है रिज़ल्ट डिक्लेयर करने में, तो आप मानकर चल सकते हैं कि मई में तो आपका रिज़ल्ट नहीं आ सकता। जून के लास्ट वीक तक आपका जो रिज़ल्ट है वो डेफिनेटली पब्लिश कर दिया जाएगा और उसी के साथ आपकी जो है टीयर टू की डेट अनाउंस कर दी जाएगी। इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट करके आप पूछ सकते हैं कि आपके अटैम्प्ट्स इतने हैं, क्या आपका चांस बनता है और आपकी एक्यूरेसी कितनी रही है मॉक टेस्ट के अंदर, तो मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा कि आपकी जो एक्यूरेसी है और पेपर का जो लेवल था उसके हिसाब से आपकी जो कट ऑफ है वो क्या रह सकती है और आपका चांस बनता है या नहीं। इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you.